नमस्कार मैं प्रिया इजी कुकिंग एंड मोर चैनल पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूं अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो पहले इसे सब्सक्राइब कर ले जिससे मेरी इजी एंड क्विक रेसिपी आप तक चल्द से चल्द और खिलाना भी तो चलिए बनाते हैं बची हुई इटली काय के स्पेशल डिस इटली को छोटे चोटे चोटे टुकड़ों में काट लेंगे मैंने वीडियो को थोड़ा फास्ट फॉरवर्ड कर दिया है ताकि वीडियो बहुत लंबा ना बने सबसे पहले एक कराही गर्म कर लेंगे कराही गर्म हो गया हुआ है इसमें एक छोटा चमच राई डाल दिये जब राई चटकने लगे फिर इसमें तेल एट करेंगे जो भी तेल आप खाने के लिए यूज करते हो वह तेल डाल सकते हैं एक बड़ा चमच मैंने यहां पर तेल डाला है दो सूखी लाल मिर्च थोड़ा से करी पत्ता थोड़ा सा कटा हुआ कैप्सिकम ऐसे पतले फिक्रों में कटा हुआ है आधा छोटा चमच हल्दी पाउडर आधा छोटा चमच लाल मिर्च पाउडर आप अपने स्वाद के अनुसार ज्यादा भी डाल सकते हैं अगर आप ज्यादा स्पाइसी खाना पसंद रसे है तीस ते चाली सेकें भूनने के बाद इसमें एक मीडियम साइज का कटा हुआ नमक स्वादा अनुसार डाल देंगे जितनी विड्ली है उसके हिसाब से जो मिनट तक ही से ढख कर पताएंगे जो मिनट तक ही से ढख कर पताएंगे अब यह घुन चुका है अब इसमे थोड़ा सामया पर किचन किंग मसाला डाल रहे है अब यह कटे हुए इड्ली के टुक्रे आड कर देंगे अच्छे से मिला लेंगे अच्छे से प्राइ कर लेंगे जब यह अच्छे से प्राइ हो जाए फिर इसमें भुना हुआ मुंग फली या फिर काजू जो भी आप डालना चाहिए डाल सकते हैं निंग श्नैक में आप बहुत अच्छे से इसमाल कर लगते हैं सेफ करने के लिए त्यार हैं मसालेदार फ्राइड इडली त्यार है सेफ करने के लिए मेरी और भी रेसिपी देखने के लिए यहां बने आई बटन पर क्लिक करें और मेरी रेसिपी को मेरी कुकिंग वीडियो को देखें इस तरह की इंस्टेंट और हेल्दी रेसिपी के लिए मेरे चैनल के साथ बने रहिए मिलती हूँ नई रेसिपी के साथ तब तक के लिए नमस्कार